महोदय, बिहार राज्य में अप्रैल 2016 से।
माननीय मंत्री जी, एक दो आदमी बोलेंगे।
महोदय, बिहार मद्य निषेध और उत्पाद संशोधन विधेयक 2022 के स्वीकृति के प्रस्ताव पर अपना विचार रखने हेतु आपने हमें समय निर्धारित किया है, इसके लिए हम आपके प्रति आभार प्रकट करते हैं महोदय। आज
पाँच मिनट का समय है, पाँच मिनट।
सात सात मिनट में खत्म कर देंगे हजूर।
बोलिए।
महोदय <laughs> महोदय, कहीं भी पूरे भारत में कहीं भी चले जाइए, कोई भी व्यक्ति अगर बोले कि भाई शराब पीना अच्छी बात है, कोई आपको ऐसा बात नहीं बोलेगा महोदय। निश्चित रूप से हम मुख्यमंत्री जी की प्रशंसा करते हैं कि इन्होंने शराबबंदी कानून बिहार में वर्ष 2016 में लाया महोदय। पहले भी कानून लाए गए, लेकिन महोदय कहीं ना कहीं हम उतने अपेक्षित सफल नहीं हो पाए, इसलिए हमारा नशाबंदी कानून सफल नहीं हो पाया महोदय। अभी भी हम लगातार देख रहे हैं, बहुत खुशी की बात है और ये सौभाग्य की बात है कि जो बिहार पुलिस पदाधिकारी, बिहार पुलिस सेवा पदाधिकारी रहे हैं, कर्तव्यनिष्ठ पदाधिकारी रहे हैं और उन्हीं को इस विभाग का मंत्री बनाया गया। और मैंने भी इधर सुना है कि बिहार में जो बहुत अच्छे काम करने वाले पदाधिकारियों के श्रेणी में आते हैं महोदय के के पाठक जी, उनको भी इस विभाग में पदस्थापित किया गया है। तो निश्चित रूप से भूचाल आया, इधर देख रहे हैं हाल के दिनों में भूचाल आया, लेकिन परंतु हम ये बताना चाहते हैं सदन में महोदय कि जो वर्ष 2016 में शराब पीते थे, आज अपने जमीर पर हाथ रख के बता दें कि अब वो शराब नहीं पीते हैं। महोदय, बिहार में नहीं पिए, बंगाल में पिएगा, झारखंड में पिएगा, दिल्ली में पिएगा, मतलब उसके अगर शरीर में लत अगर घुस गया महोदय तो छुड़ाना बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए भी हम बता रहे हैं महोदय कि जिस समय वर्ष 2016 में हम लोगों ने नशाबंदी कानून बिहार में लाया, तो हजूर हमको सदन में अपेक्षा भी रहेगी मंत्री महोदय से जानने का कि आपने नशाबंदी के उपरांत कितने नशा मुक्ति केंद्र खोले महोदय। और साधारण भाषा में हम सदन को बताना चाहते हैं कि महोदय, कोई भी काम हो, जैसे हम लोग जाते हैं रोड के किनारे जो छोटा छोटा पैन होता है महोदय, आप वहां मछली मारते हुए देखते होंगे कोई छोटे छोटे लड़के को, तो क्या करता है, पहले वो मिट्टी से मेड़ बनाता है महोदय, मिट्टी से मेड़ बनाने के बाद वो पानी को रोकता है और तब उपज के उसमें से मछली को निकालता है महोदय। आज बिहार की परिस्थिति क्या है महोदय? आज बिहार की परिस्थिति है कि उत्तर से दक्षिण चले जाइए 345 किलोमीटर, और महोदय पूरब से पश्चिम चले जाइए चार सौ तिरासी किलोमीटर, मतलब पूरा जो अगर क्षेत्रफल जोड़ा जाए महोदय तो चौरानवे हजार किलोमीटर से ऊपर हमारा क्षेत्रफल है बिहार का। 601 किलोमीटर तो मेरा नेपाल का बॉर्डर है महोदय। अब देखिए अब स्थिति क्या है, हम आपको वास्तविक स्थिति से अवगत कराना चाहते हैं सदन में, इसलिए कि संजोग की बात है कि सदन में हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी बैठे हुए हैं, हमारे डिप्टी सीएम साहब बैठे हुए हैं, जितने भी हमारे मंत्री महोदय हैं, कि महोदय जो क्षेत्रफल हमारा चौरानवे हजार किलोमीटर का है, एक तरफ नेपाल, दूसरे तरफ बंगाल, तीसरे तरफ झारखंड, चौथे तरफ उत्तर प्रदेश, और कहीं भी नशाबंदी नहीं है महोदय, कहीं भी नशाबंदी नहीं है। क्या संभव है कि एक आपके मुख्यालय में बैठे हुए जो मंत्री महोदय हैं, आपके बैठे हुए जो कर्तव्यनिष्ठ पदाधिकारी हैं, दस का टीम है महोदय, और अकेला मुख्यमंत्री, हम खुले चुनौती देते हैं सदन में कि ये पांच दस का टीम मिल करके महोदय, क्या संभव है कि पूरे बिहार में आप शराबबंदी लागू कर सकते हैं? कारण पूरे बिहार में दस सौ इकहत्तर थाना है लगभग, दस सौ इकहत्तर थाने में महोदय पचास परसेंट ऐसे थाने इंचार्ज हैं जो इस काम में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से लिप्त हैं। हम सच्चाई आपको बता रहे हैं महोदय। अब देखिए, अब दियरा इलाका में माननीय मुख्यमंत्री जी की इच्छा हुई कि हम ड्रोन से इसका सर्वेक्षण कराएंगे। महोदय कोई भी शराबी शराब गांधी मैदान में बैठकर, इको पार्क में बैठ करके नहीं पीता है महोदय। ये कोई ना कोई रिहायशी इलाकों में, घर में बैठकर, गांव में बैठ करके, और कितने हैं बिहार में टोटल आपके पास पचासी हजार पुलिस बल है या नब्बे हजार पुलिस बल है महोदय। क्या संभव है बारह करोड़ अस्सी लाख जहां जनता हो जिस राज्य में महोदय, आप इस कानून को लागू कर सकते हैं जहां पूरा बॉर्डर इलाका? लेकिन फिर भी चूंकि माननीय मंत्री महोदय का और हमारे पूरे दोनों सदन का ये लिया हुआ निर्णय है, तो इसको कौन आदमी इसके, इसके प्रतिकूल जा सकता है? शराबबंदी बहुत अच्छा कानून है महोदय। तो देखिए, हम क्लियर बताना चाहते हैं महोदय कि जो स्थिति है आज बिहार उड़ता पंजाब की ओर जा रहा है महोदय। बहुत ही विनम्रता पूर्वक, बहुत ही शालीनता पूर्वक इसमें ध्यान देने का जरूरत है कि महोदय वर्ष 2016 के बाद बिहार में जो आयोडेक्स का खपत था, आपके यहां महोदय जो खपत था कोरेक्स का, व्हाइटनर का, इरेजर का, फोर्टविन इंजेक्शन का, आज उसका आप डेटा ले लीजिए। आप कल्पना नहीं कीजिएगा, धरती आदमी का नीचे से स्लिप कर जाएगा महोदय कि आज बिहार में उसका कितना खपत है। आज नए युवा वर्ग के लोग जिनको शराब यहां नहीं मिल रहा है, उनको आज डर हो गया है उत्पाद विभाग का महोदय, वो आयोडेक्स ब्रेड के अंदर में खाते हैं महोदय। महोदय आपको कल्पना नहीं होगा, जो व्हाइटनर होता है वो व्हाइटनर पीता है महोदय। आज मार्केट में आपको तीस रुपए का व्हाइटनर दो सौ रुपए में ब्लैक मिलता है महोदय।
और देखिए महोदय, और तो और आज पंजाब के बाद अगर महाराष्ट्र की बात की जाए, पंजाब हो गया, महाराष्ट्र हो गया, और आप चले जाइए बेंगलोर और पूना, उसके बाद अगर सबसे ज्यादा कहीं खपत है चरस, कोकीन, गांजा, स्मैक, अफीम, हेरोइन का, तो वो खपत महोदय बिहार में है। और यह मैं आपको रियल में अवगत करा रहा हूं महोदय कि आज जो बिहार की स्थिति है, आप उड़ता पंजाब की ओर जा रहे हैं, हमारी नस्लें खराब हो रही है महोदय इसके कारण से। और महोदय शराब पीने के आरोप में चार लाख पैंतीस हजार तीन सौ साठ व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया। हम अपनी बात नहीं कर रहे हैं, माननीय मंत्री महोदय के प्रतिवेदन से मैंने देखा है कि जब से नशाबंदी लागू हुआ चार लाख पैंतीस हजार तीन सौ साठ, महोदय हम पूरे विश्वास के साथ कह सकते हैं कि मात्र इसमें दस परसेंट लोग एलिट क्लास के लोग होंगे महोदय, नब्बे परसेंट जो जेल में व्यक्ति होंगे महोदय, वो कोई ना कोई दैनिक मजदूर भत्ता पाने वाला मजदूर, इस टाइप का व्यक्ति जेल में होगा महोदय। तो हम इसी में क्या संशोधन देना चाहते हैं महोदय? हम इसी में संशोधन देना चाहते हैं कि शराब पीने के आरोप में पूर्व से जो बंद पिछड़ा, अति पिछड़ा, अनुसूचित जाति,
आप अभी संशोधन नहीं देंगे, अपने विचार को रखिए, संशोधन नहीं सुझाव।
हाँ सुझाव दे रहे हैं महोदय, सुझाव ही दे रहे हैं, अति पिछड़ा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के जो दैनिक मजदूर हैं, जिनका परिवार आज भूखमरी के कगार, इसलिए कि कमाने वाला वही व्यक्ति था जो आज जेल में है महोदय, केस अलग लड़ रहा है महोदय, और उसका व्यक्ति जेल में है। तो हम ये चाहते थे, हमारा ये सलाह था कि उसको बिना शर्त का उन लोगों को जो इस जाति के परिधि में आते हैं महोदय, उनको बिना शर्त रिहा कर देना चाहिए। इस तरह का कोई कानून हमारा विचार है कि अगर बन जाता तो बहुत अच्छा होता। और आपने तो एक कानून भी लागू किया है जिसके बहुत बार चर्चा चली महोदय यहाँ, कि माननीय मंत्री महोदय भी बताए कि भाई हम टीचर को इस काम में नहीं लगाए हैं शराबियों की सूचना देने के लिए, लेकिन सच्चाई है कि सर ऐसी लगाई गई है। तो हम ये चाहते हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी का हरदम ये होता है कि भाई जीविका दीदी काम कर सकती है, हर एक काम करती हैं, तो इस कार्य में जीविका दीदी को भी लगाया जाए कि वो सूचना दें, इसलिए कि घर घर की बात जानती है। इसलिए कि महोदय एक और हम अंदरूनी बात बताते हैं, जितना भी घर है गरीब का, किसी भी आप अनुसूचित जाति के टोला में चले जाइए, सभी के घर में गैस सिलेंडर को चढ़ा करके चूल्हे पर महोदय यह कार्य सुचारू रूप से चल रहा है। और तो और जब आप ड्रोन दियर इलाका में चलाने लगे ड्रोन, तो क्या हुआ, अब लोग रात को ड्रोन तो महोदय कितना एरिया में जाएगा, चौरानवे हजार किलोमीटर तो जाएगा नहीं, आप हेलीकॉप्टर तो दिन में उड़ाइएगा, रात में तो उड़ाइएगा नहीं। एक खौफ उत्पन्न करने के लिए जो सरकार यह काम किया, ये कतई दृष्टिकोण से उचित नहीं है। इसलिए महोदय कि अब जितने भी नाव जो बालू ढोते हैं, सारे नाव पर भी कार्य होने लगे। अब दियर में काम नहीं होता है, अब नाव के ऊपर में होता है महोदय, दो घंटा का काम। अब जहरीली शराब से लोग क्यों मरते हैं महोदय, पहले क्यों नहीं मर रहे थे, पहले भी तो यह काम हो रहा था। अब क्या हो रहा है महोदय कि दो घंटे के अंदर में ही शराब बनाने के लिए ये लोग कोई ना कोई केमिकल का उपयोग कर देता है महोदय।
जिसके कारण ये घटना हो जाता है। अब देखिए, जहरीली महोदय, एक मिनट लेंगे, जहरीली शराब से मरे महोदय, किसी चीज से मरे, मरता तो मानव है महोदय।
टाइम टाइम
हम लोग का रूह कांप जाता है महोदय, जिस तरह का भी बांका में कांड हुआ, भागलपुर में कांड हुआ, और वहां के जिला प्रशासन ने जिस तरह का रिपोर्ट भेजा है उस पर हमारा कोई चैलेंज नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं तो वो मरा जहरीली शराब से, सभी लोग जानते हैं महोदय, सारे लोगों में आया, सारे लोग जानते हैं कि गांव के लोग जानते हैं, खैर उस पर भी नहीं जानते। महोदय, जो सरकार का यह निर्णय है बहुत दिन के बाद, कब? जब माननीय उच्च, उच्चतम न्यायालय का जो अभी वर्डिक्ट आया उसके आधार पर सरकार ये संशोधन लाना चाह रही है महोदय। तो इसमें क्या है कि आप त्वरित निष्पादन के लिए चौहत्तर विशेष न्यायालय खोलने की बात कर रहे हैं, उसके बाद छह सौ छियासठ अराजपत्रित पदों का सृजन किए हैं, और नशा मुक्त के लिए जो भी आपका स्टेप है महोदय, निश्चित रूप से आपका सही है कदम।
समाप्त कीजिए।
और हमारा जो ये प्रस्ताव है महोदय, हम अनुरोध करते हैं कि इसको इसमें जोड़ा जाए महोदय, संशोधन कराया जाए महोदय। और इसी के साथ ज्यादा समय नहीं लेते हुए महोदय, हम अपने वाणी को विराम देते हैं।
संशोधन नहीं कराया जाएगा।
जय हिंद।